येस नाइन लिकलास नेक्स टॉपिक है पार्ट्स ओफ टिपिकल फ्लावर अगर एक फ्लावर में हम देखे ता कौन कौन से पार्ट्स होते हैं इक फ्लावर अर बौन ओन दी थल्मस इन फॉर ओर्लस एज फॉलो एक थल्मस जो कपला एक स्ट्रक्चर हम निकल लगा था हैं इसके उपर फॉर ओर्लस प्रेसंट होते हैं को नहीं सो होता है, फर्स्ट ओरल ऑफ ग्रीन सपल्स, कोल एक्लightली काल्ड केलक्स, तो मितलब फ़र्स्ट ओरल जो है, वो सेपल्स का होता है, जो गुरूपर उप्रैजन्ट होती है, तो उनको हम केलक्स बोलते हैं। The second oral of large, brightly colored petals, collectively called crolla. और जो second oral होते है, वो petals का होते है, जो की काफी brightly colored होते हैं, red, pink, purple, yellow हो सकती हैं. तो उनके group को हम crolla बोलते हैं. The third oral male oral consisting of stamens, called androsium. जो थर्ड होरल होता है उसमें क्या होता है मेल गे मीट्स प्रेजन्ट होते हैं मेल पार्ट होता है वो फ्लावर का जिसको कुलेक्लियम स्टेमन बोलते हैं और उसका अनदर नेम अंड्रोश्यम भी है फॉर्थ होरल और फीमेल होरल कंसिस्टिंग ओफा सेंट्रिली लुकेटेड पिस्टेल विच में बी फॉर्मड ओफा सिंगल कार्पल और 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 सेवरल फ्यूज़ कार्पल्स कुलेक्लि कोल्ड गाइनोश्यम और जो लास्ट फॉर्थ होरल है वो फीमेल पार्ट होता है फ्लावर का जिसमें पिस्टेल होती है अगर अकेली है तो इसको हम कार्पल बोलेंगे अगर काफी सारी ग्रूप में प्रेजेंट है तो गैनोश्यम बोलते हैं नेक्स्ट आते है टाइपस फ्लावर फिर्स्ट है कंप्ली एड इंकंप्लीट फ्लावर इन अ कंप्लीट फ्लावर all the four ओरल्स that is केलक्स, क्रोला, अंडरोश्यम और गेनोश्यम सार प्रेजिंट तो इन में क्या होता है कंप्लीट फ्लावर में 4 के फोर ओरल्स तो यह complete flower है, मतलब proper बना हुआ है, incomplete one or more oral साथ lacking, incomplete flower होते हैं, जिसमें से इन चारों में से कोई एक चीज प्रेजन नहीं होती, एक या दो प्रेजन नहीं होती, जैसे कई बार एंड्रोशियम या गनोशियम में से कोई एक चीज मिस होती है, जैसे जो flowers होते हैं, जो unisexual है, तो उसमें सिरफ एक की टाइप का सिरफ male reproductive या female reproductive organ present होगा, दूसरा जो हो absent होगा, तो इसको हम एक डाइग्राम के थू भी देखेंगे, structure of a flower, इसमें flower की full आ रहा है, फर्स्ट है, जैसे यह बला है, सबसे पहले से स्टार्ट करेंगे, it is the first oral of the flower, जिसको हम सेपल बोलते हैं, green leaf like structures होते हैं, उसके बाद brightly colored petals आती हैं, जो की second oral है, flower का, उसके बाद यह third oral हाते हैं, जिसको हम stamen बोलते हैं, स्टेमन आगे टू पार्ट के बने होते हैं, एक होता फिलामेंट, जिसमें एक स्टोक लाइक structure आती है, और एक उपर एंथलोब जाती है, जिसमें male gimmick present होते हैं, तो यह होती है स्टेमन, जिसको male part of the flower बोलते हैं, थर्ड नमबर पर आते हैं, लास्ट पर आता है, पिस्टि यह सारा long tube like structure, और थर्ड पर आती है, यह ovary, एक swollen part है, जो ovary, तो यह तीनों चीज़ें मिलके, पिस्टिल बनाती हैं, जो की female reproductive part है, और यह सारी four ke four horals, जो हो थेलमस है, जो एक कपल like structure है, थेलमस के उपर placed है, और थेलमस को attach को उन कर रहा है, प्लान के साथ, पैड अंकल, जो की stock of the flower है,